हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं east bengal fc के संपर्क में। तो east bengal fc से रिलेटेड एक छोटा सा ट्रांसफर न्यूज़ आ रहा है जो कि इस वीडियो में मैं आप सभी से डिटेल्स में शेयर करूंगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आप सभी को कल बताया था कि east bengal fc management चाहती है अपने स्क्वाड में दो फॉरेन स्ट्राइकर्स को, तो नर्जिस वाल्स्किस और डेशन ब्राउन का चांस अभी काफ़ी ज़्यादा है। तो ये बात मैंने आप सभी को क्लियरली बता दिया था। तो एक नया अपडेट आ रहा है एक नए फॉरेन स्ट्राइकर को लेकर जिन्हें east bengal fc management ने ऑफर दिया है। तो दोस्तों इस खिलाड़ी का नाम है हर्लिसन सायोन डी सोसा फेरेरा। तो दोस्तों सायोन एक ब्राज़ीलियन फुटबॉलर है, मेनली सेंटर फॉरवर्ड में खेलते हैं और साथ ही दोस्तों राइट विंग में भी ये खेल सकते हैं। तो दोस्तों सायन डी सोसा फेरेरा ब्राज़ील से बिलोंग करते हैं और फिलहाल इनका उम्र है इकतीस वर्ष और मलेशिया के टॉप टायर लीग में खेल रहे हैं सायन डी सोसा फेरेरा। तो east bengal fc management ने इनको ऑफर दिया है, ऐसा अपडेट आ रहा है east bengal fc management के तरफ से। तो दोस्तों जैसे कि दो फॉरेन स्ट्राइकर्स के साथ east bengal fc management जा रही है और सायन डी सोसा फेरेरा भी मेनली सेंटर फॉरवर्ड में ही खेलते हैं, लेकिन दोस्तों साथ ही ये राइट विंग में भी खेल सकते हैं। तो जैसा कि अभी फ़िलहाल का अपडेट है, east bengal fc management अपने फॉरेन खिलाड़ियों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे रही है। तो हर्लिसन सायन डी सोसा फेरेरा काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है, अगर east bengal fc में ये साइन करते हैं तो काफ़ी अच्छा होगा east bengal fc के लिए। लेकिन दोस्तों ऐसा सुना भी जा रहा है कि सायन डी सोसा फेरेरा इंडिया में नहीं भी आ सकते हैं, तो सायन डी सोसा फेरेरा के ऊपर ही सारा डिसीजन है। लेकिन east bengal fc management के तरफ से जैसा अपडेट है कि east bengal fc ने इन्हें ऑफर दिया है। तो दोस्तों इस खबर को लेकर कुछ आगे प्रोग्रेस होता है तो मैं आप सभी से ज़रूर शेयर करूंगा। तो चलिए फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। और अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चलिए दोस्तों अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।